दोस्तों दस हज़ार के अंदर कोई डिवाइस लेना चाहते हो लेकिन सबसे बेस्ट वाला चाहिए तो मैं यहाँ पे आप लोगों को चुन के दूंगा। थंबनेल और वीडियो का जो टाइटल है आपने तो पढ़ ही लिया और सही पढ़ा आपने, Realme C fifteen versus Redmi nine Prime। इन Smartphones दोनों के बारे में मैं डिटेल्स कंपैरिजन करके आज दिखाऊंगा। तो अगर सबसे बेस्ट वाला लेना है कीप वॉचिंग। और अभी तक अगर आपने वीडियो पे एक लाइक नहीं किया ज़रूर लाइक कर दीजिए, ठोकिए, ठोकते रहिए, ठोकने से ही हमारे लाइफ में। दोस्तों स्वागत है technojoy logy की और एक मज़ेदार एपिसोड में। फिर से वही बात यार, पक गया बोलते बोलते। Realme C fifteen versus Redmi nine Prime, तो काफ़ी कंफ्यूजन डिफिकल्ट क्वेश्चन है, चलिए मामला सुलझाते हैं। सबसे पहले बात करेंगे दोस्तों वेट डिस्ट्रीब्यूशन के बारे में। तो यहाँ पे Redmi nine Prime जो डिवाइस है आप लोगों को एक सौ अट्ठानवे ग्राम का मिलता है और जो Realme C fifteen device है आप लोगों को दो सौ नौ ग्राम का देखने के लिए मिल जाता है। तो यहाँ पे थोड़ा हैवियर आप लोगों को मिलता है Realme C fifteen। अब आप लोगों को बल्कि प्रोडक्ट चाहिए या यहाँ पे स्लिम प्रोडक्ट चाहिए आप लोग खुद जानते हो, तो अपने हिसाब से चूज कर लेना। I P S L C D panel है दोनों ही मोबाइल में आप लोगों को मिल जाएगा। छह पॉइंट पाँच इंच का डिस्प्ले, साथ ही साथ मिलता है आप लोगों को कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास थ्री का प्रोटेक्शन दोनों ही डिवाइस में। लेकिन यहाँ पे भी मसला है दोस्तों, वो मसला क्या है चलिए आप लोगों को सुलझा के बताते हैं। जो एस्पेक्ट रेशियो है Realme C fifteen का twenty is to nine aspect ratio के साथ आता है। अब Realme C fifteen का ट्वेंटी is to nine है, लेकिन Redmi nine Prime में आप लोगों को nineteen point five is to nine का एस्पेक्ट रेशियो मिल जाएगा। तो यहाँ पे थोड़ा आगे रहता है Realme C fifteen, लेकिन वहां पे भी Redmi बाजी मार जाता है दोस्तों एस्पेक्ट रेशियो से। आप लोग क्या करोगे, Realme का जो C fifteen है इसमें आप लोगों को एच डी प्लस का डिस्प्ले मिलता है और Redmi nine Prime यहाँ पे बाजी मार जाता है दोस्तों, फुल एच डी प्लस का डिस्प्ले मिल जाएगा। तो मैं कहूँगा भाई सी सीरीज में कब तक आएगा फुल एच डी प्लस का डिस्प्ले, अभी तक तो कुछ पता नहीं। मुझे लगता है यार Redmi वालों अगर दे सकते हैं तो Realme वालों को भी देना चाहिए। तो यहाँ पे गाइस बहुत ही यहाँ पे मैं निराश हूँ, Realme C series में कब तक फुल एच डी का डिस्प्ले आएगा। अब जब तक भगवान ना माने देना ही चाहिए Realme को, तो देखते हैं Realme कब तक लाएगा। तो यहाँ पे डिस्प्ले के हिसाब से दोस्तों आप लोगों को बहुत ही अच्छा डिस्प्ले देखने के लिए मिल जाएगा Redmi nine Prime में। तो Realme C fifteen यहाँ पे थोड़ा पीछे चला जाता है, तो आप लोग चूज कर लेना अपने हिसाब से। अब यहाँ पे मैं स्टोरेज वेरिएंट के बारे में बात करूँ तो दोनों ही डिवाइस में दोस्तों आप लोगों को अलग अलग रैम वेरिएंट देखने के लिए मिल जाएगा। पहले बात करते हैं Realme C fifteen के बारे में, इसमें आप लोगों को तीन जी बी बत्तीस जी बी का स्टोरेज वेरिएंट मिलता है, चार जी बी चौंसठ जी बी का दोनों ही रैम वेरिएंट मिल जाएगा। Redmi nine Prime में दोस्तों आप लोगों को चार जी बी चौंसठ जी बी का एक मिलता है वेरिएंट और दूसरा चार G B one twenty eight G B का वेरिएंट इसमें मिल जाएगा।
तो स्टोरेज के हिसाब से थोड़ा आगे चला जाता है redmi nine prime। तो स्टोरेज आप लोगों को बहुत ही अच्छा रहता है, स्टोरेज जिसका अच्छा रहेगा वो तो ऐसे ही खुश रहता है दोस्तों, क्योंकि स्टोरेज हम सभी लोगों को चाहिए। इसी के साथ दोस्तों आप लोगों को dedicated S D card slot मिल जाएगा दोनों ही सेट में, तो आराम से यूज़ कीजिए। To fifty six G B आप लोग यूज़ कर सकते हो स्टोरेज को एक्सपांड करके। तो दोनों ही मोबाइल में dedicated S D card slot मिलता है। यहाँ पे एक एडवांटेज रहता है redmi nine prime का, यहाँ पे one twenty eight G B storage variant भी दोस्तों मिल जाता है आप लोगों को। तो यहाँ पे बहुत ही अच्छा आप लोगों को स्टोरेज फैसिलिटी मिल जाता है इस डिवाइस में। दोस्तों realme C fifteen का भी छोटा भाई आया है, अगर आप लोगों को पता नहीं तो मैं फिर से बता देता हूँ। realme C twelve नाम का realme C fifteen का छोटा भाई यहाँ पे Realme ने लॉन्च किया। तो अगर आप लोग इस डिवाइस के बारे में डिटेल्स में जानना चाहते हो तो इस डिवाइस का वीडियो अगर आप लोग देखना चाहते हो तो आई बटन में मैंने लिंक दिया हो, आप लोग जाके ज़रूर चेकआउट कर लेना। वीडियो वीडियो आपके लिए स्पेशली बनाया है दोस्तों। कैमरास के बारे में बात करते हैं दोस्तों, दोनों ही डिवाइस में आप लोगों को वर्टिकल शेप में क्वाड कैमरा सेटअप देखने के लिए मिल जाएगा। दोनों ही डिवाइसेस का प्राइमरी लेंस है थर्टीन मेगापिक्सल का, एट मेगापिक्सल का दोनों ही डिवाइस में अल्ट्रा वाइड सेंसर मिल जाएगा। यहाँ पे पांच मेगापिक्सल का मैक्रो सेंसर डेडिकेटेड मिल जाता है redmi nine prime में, और यहाँ पे दूसरी तरफ C fifteen में आप लोगों को दो मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसर मिलता है और दो मेगापिक्सल का Q V G A sensor मतलब कि लो लाइट सेंसर मिलता है। तो यहाँ पे दोस्तों दो मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसर और पांच मेगापिक्सल का मैक्रो सेंसर अच्छा दिया है मेरे हिसाब से redmi nine prime वालों ने। तो मेरे हिसाब से कैमरा के हिसाब से अगर देखा जाए तो दोनों ही कैमरा अच्छा है, लेकिन पाँच मेगापिक्सल का यहाँ पे मैक्रो सेंसर दिया गया वो मुझे खासकर बेटर लगा। आप लोगों को क्या लगता है आप लोग ज़रूर बताना नीचे कमेंट करके। अब हमारे सबसे चाहिए फ्रंट कैमरास के बारे में बात करते हैं। दोनों ही डिवाइसेस में दोस्तों आप लोगों को एट मेगापिक्सल का F two point zero aperture के साथ फ्रंट कैमरा देखने के लिए मिल जाएगा। ए आई सेल्फी कैमरा है दोस्तों, दोनों ही डिवाइस से आप लोग अच्छा खासा सेल्फीज यहाँ पे निकाल सकते हो प्राइस रेंज के हिसाब से। दोनों ही कैमरा से आप लोग one eighty P thirty F P S तक वीडियो रिकॉर्डिंग कर पाओगे, जो कि मेरे हिसाब से बहुत ही अच्छा लगा है। अब सबसे इंपॉर्टेंट बात दोस्तों, आप लोगों को परफॉर्मेंस मिलने वाला है कैसा दोनों डिवाइस में। तो दस हज़ार का प्राइस सेगमेंट है, सबसे अच्छा आप लोगों को परफॉर्मेंस चाहिए। अब इसके बारे में आप लोगों को डिटेल्स में बताता हूँ, चलिए। तो यहाँ पे सबसे पहले दोस्तों दोनों ही डिवाइसेस में आप लोगों को ट्वेल्व नैनोमीटर आर्किटेक्चर के ऊपर बेस करते हुए दोनों ही प्रोसेसर मिल जाएगा। ऑक्टा कोर प्रोसेसर है, बहुत ही अच्छा प्रोसेसर है, मीडियाटेक का प्रोसेसर है, गेमिंग आप लोग आराम से कर सकते हो दोनों ही डिवाइसेस में। जो पहले realme C fifteen का प्रोसेसर आता है दोस्तों, वो आता है मीडियाटेक की तरफ से, MediaTek Helio G thirty five processor. और दूसरा जो प्रोसेसर है redmi nine prime का, ये आता है दोस्तों MediaTek Helio G eighty वाला प्रोसेसर। तो यहाँ पे थोड़ा आगे निकल जाता है redmi nine prime, क्योंकि MediaTek Helio G eighty processor थोड़ा ज़्यादा एनहेंस किया MediaTek वालों ने, तो मेरे हिसाब से बहुत ही अच्छा है redmi nine prime का प्रोसेसर।
दूसरे तरफ दोस्तों आप लोगों को दोनों ही डिवाइसेस में जी पी यू बहुत ही अच्छा देखने के लिए मिल जाता है, लेकिन थोड़ा फास्ट जी पी यू मिलता है आप लोगों को redmi nine prime में, जो कि Mali G fifty two G P U के साथ आता है। तो माली जी फिफ्टी टू जो जी पी यू है बहुत ही अच्छा है दोस्तों, थोड़ा बहुत आप लोगों को एफिशिएंसी भी ये कर देगा अच्छी तरीके से। अब गेम खेलते हुए आप लोगों को बेटर परफॉर्मेंस मिल जाएगा redmi nine prime के ऊपर। आप लोग अंतुतु बेंचमार्क स्कोर दो लाख के ऊपर चला जाता है, तो अच्छा है, बहुत ही अच्छा नहीं कहूँगा, अच्छा है, डिसेंट है। आप लोग गेमिंग अच्छी तरीके से कर सकते हो, कोई भी दिक्कत नहीं होगा। प्रोसेसर के हिसाब से थोड़ा आगे निकल जाता है redmi nine prime, तो गेमिंग करते हुए आराम से खेल सकते हो, दोनों ही डिवाइसेस में दिक्कत नहीं होगा, लेकिन थोड़ा बहुत आगे निकल जाता है redmi nine prime। इसके बारे में आप लोगों को क्या ख्याल है, आप लोग नीचे कमेंट करके ज़रूर बताना दोस्तों। अगर आप लोगों को गेमिंग करना रहता है तो आप लोग कौन सा डिवाइस चुनोगे, आप लोग खुद यहाँ पे डिसाइड करके नीचे कमेंट करके ज़रूर बताना। अब बात करते हैं एंड्रॉयड वर्जन और यू आई के बारे में, तो दोनों ही डिवाइसेस में आप लोगों को एंड्रॉयड टेन का सपोर्ट मिल जाएगा। दोनों ही डिवाइस एंड्रॉयड टेन के साथ आएगा आउट ऑफ the box. और realme C fifteen आप लोगों को Realme U I version one point zero के साथ देखने के लिए मिल जाएगा, जो कि Realme का खुद का यू आई है। और दूसरे तरफ redmi nine prime आप लोगों को M I U I eleven के साथ मिल जाएगा इन the box. अब सबसे चहीता चीज़ परफॉर्मेंस के बाद बैटरी। बैटरी आप लोगों को कैसा मिलेगा इस दोनों डिवाइसेस में, तो करीब करीब यहाँ पे छह हज़ार के आसपास चला जाता है redmi nine prime का बैटरी, जो कि पाँच हज़ार बीस एम एच का मिलता है। लेकिन realme C fifteen यहाँ पे बहुत ही बड़ा बैटरी लेकर आता है दोस्तों, छह हज़ार का बैटरी आप लोगों को मिल जाएगा। अब realme C fifteen का बैटरी बहुत ही ज़्यादा कहूँगा मैं, एक गेमर के लिए स्पेशली बैटरी बहुत ही मायने रखता है। तो यहाँ पे छह हज़ार का बैटरी आराम से दोस्तों ढाई दिन तीन दिन तक आराम से चल जाएगा, आप लोग हेवी यूज़ करो या लाइट यूज़ करो। तो मेरे हिसाब से बैटरी थोड़ा ज़्यादा मिलता है दोस्तों realme C fifteen में। और आप लोगों को चार्जर कैसा मिलता है, अब इसके बारे में भी थोड़ा मसला है इन दोनों डिवाइस में, आप लोगों को बताते हैं। अठारह वाट का फास्ट चार्जिंग दोनों ही डिवाइस में मिलता है। तो micro U S B two point zero port मिलता है realme C fifteen में, अठारह वाट फास्ट चार्जिंग ही चार्जर अवेलेबल है। और दूसरे तरफ redmi nine prime में भी आप लोगों को अठारह वाट का फास्ट चार्जिंग मिलता है, लेकिन U S B type C मिलता है इसमें। अब बैटरी के हिसाब से दोस्तों मैं कहूँगा आप लोगों को माइक्रो यू एस बी मिले या ना मिले, छह हज़ार का बैटरी आँख बंद करके लेना चाहिए। तो मैं इस बार realme C fifteen के तरफ थोड़ा जाऊँगा बैटरी के मुकाबले। तो आप लोग इसके बारे में क्या बताओगे नीचे कॉमेंट करके ज़रूर बताना। फिंगरप्रिंट सेंसर और सेंसर्स के बारे में बात करते हैं। यहाँ पे आप लोगों को दोनों ही डिवाइसेस में रियर माउंटेड फिंगरप्रिंट स्कैनर मिल जाता है। दोनों ही डिवाइसेस में आप लोगों को ऑल सेंसर अवेलेबल देखने के लिए मिल जाएगा, लेकिन redmi nine prime में एक अलग से सेंसर Redmi वाले प्रोवाइड करते हैं, जो कि है I R blaster. तो Redmi का ये खासियत मुझे बहुत ही अच्छा लगता है, अपने डिवाइस से आप लोग टीवी या अपने ए सी को रिमोट के थ्रू यूज़ कर पाओगे। तो I R blaster मिल जाता है redmi nine prime में, जो कि मुझे खासकर ज़्यादा अच्छा लगता है। realme C fifteen में आप लोगों को I R blaster देखने के लिए नहीं मिलता।
अब भी यार सबसे मुश्किल ये वक्त है आप लोगों को जो मैं अभी बताऊंगा, आप लोगों को इन दोनों डिवाइस में से कौन सा चूज़ करना चाहिए। तो यहाँ पे मैं सबसे पहले प्राइस के बारे में बताऊंगा दोस्तों। तीन जी बी बत्तीस जी बी जो realme C fifteen का स्टोरेज वेरिएंट है वो आप लोगों को बेस वेरिएंट मिल जाता है नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपया में, मतलब कि दस हज़ार रुपया में। अब दूसरी तरफ देखा जाए redmi nine prime भी आप लोगों को दस हज़ार रुपया में मिलता है, चार जी बी चौंसठ जी बी वाला वेरिएंट। अब सबसे पहले मैं बात करूँ कैमरा के बारे में, तो कैमरा दोनों ही साइड में एकदम सेम मिलता है दोनों ही डिवाइस में। दूसरे तरफ फ्रंट कैमरा भी सेम है। डिस्प्ले आप लोगों को फुल एच डी प्लस का मिलता है redmi nine prime में, और चार्जर भी आप लोगों को U S B type C के साथ मिल जाता है, लेकिन बैटरी थोड़ा कम है, पाँच हज़ार बीस एम एच का है, बहुत ही अच्छा है, लेकिन realme C fifteen थोड़ा ज़्यादा है बैटरी के हिसाब से। अब अगर देखा जाए प्रोसेसर के हिसाब से, तो प्रोसेसर के हिसाब से भी बहुत ही ऊपर चला जाता है redmi nine prime। तो यहाँ पे दोस्तों मैं बताऊंगा कि आप लोगों को अगर लेना चाहिए रैम वेरिएंट ज़्यादा, स्टोरेज वेरिएंट ज़्यादा, प्रोसेसर और यहाँ पे full H D plus display क्या चाहिए आप लोगों को सभी मिलेगा। तो मैं जाऊंगा दोस्तों redmi nine prime के तरफ। अब realme C fifteen भी बहुत ही अच्छा डिवाइस है, मैं यहाँ पे या इसको अलग से नीचा करके नहीं बता रहा हूँ। realme C fifteen भी बहुत ही अच्छा अफोर्डेबल डिवाइस है। अगर आप लोग Realme के डिवाइसेस को पर्सनली पसंद करते हो तो आप लोग जा सकते हो, मैं आप लोगों को मना नहीं करूंगा। आप लोगों को छह हज़ार का बैटरी मिलता है, सेम स्पेसिफिकेशन मिलता है, लेकिन एच डी प्लस का डिस्प्ले है, फुल एच डी प्लस का नहीं है। ये एक माइनस पॉइंट है। लेकिन micro U S B two point zero का सपोर्ट है, उसमें यू एस बी टाइप सी नहीं है, ये भी एक माइनस पॉइंट है realme C fifteen का। अगर आप लोग जाना चाहते हो आग बंद करके जा सकते हो। गेमिंग करना चाहते हो तो दोस्तों दोनों ही डिवाइस में आराम से गेमिंग कर सकते हो। अब आपको खुद को चूज करना पड़ेगा। यहाँ पे मैंने सभी मसला सुलझा दिया आप लोगों को आराम से। मुझे उम्मीद है कि आप लोगों को समझ में आ गया कि कौन सा डिवाइस आपके लिए वैल्यू फॉर मनी है। तो दोस्तों मैं इतना मेहनत करके आप लोगों को बताया, तो इसी बात में वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर देना दोस्तों। लाइक ठोकते रहिए, ठोकते ठोकते ही हमारा लाइफ। तो I hope guys आप लोगों को दोनों डिवाइसेस के बारे में पूरा पता चल गया कौन सा वैल्यू फॉर मनी है। तो उम्मीद करता हूँ आज का वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा है। तो वीडियो अच्छा लगा है मन से एक लाइक ज़रूर कर देना। ऐसा ही लेटेस्ट मोबाइल अगर आप लोगों को खरीदना रहता है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन को जरूर ऑन करके रखना। वीडियो पसंद आया तो लाइक कर देना, नहीं पसंद आया तो डिसलाइक कर देना, कोई बात नहीं दोस्तों। मिलते हैं अगले वीडियो में, आज के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।